प्रवागत है आपका टुडेज्स क्लासेज में तो आईए शुरू करते हैं हमारे चल रही हुई टॉपिक पॉलिनॉमियल को और आगे बढ़ाते हैं इसको इसके टाइप्स को जानके इसके टाइप्स जानेंगे आज हम टाइप्स और जीरोज और पॉलिनॉमियल क्या होते हैं उनके बारे में जानेंगे तो पहला हम पढ़ेंगे कि क्या होता है पॉलिनॉमियल के टाइप्स तो हमने पढ़ा कि पॉलिनॉमियल से यानि क्या होते हैं मैनी टम्स क्या होते हैं मैनी टम्स Terms क्या थे? Terms वो थे, मतलब combinations of variable and constant Variable और constant coefficient का combination था, वो क्या था? Terms था और algebraic expression पढ़े थे, तो algebraic expression क्या थे? यहाँ पे था the combination of variable and constant with logical operation like plus, minus, divide, multiply, इन सबसे जब जोड़ करके एक expression बनता है यहाँ एक equation बनता है, तो उन्हें हम algebraic expression कहते हैं और हमने देखा कि polynomial क्या होता है, polynomial की हमेशा क्या होती है polynomial is a algebraic expression having degree non-negative मतलब उनके powers होते हैं, non-negative होते हैं fraction नहीं होते हैं, negative नहीं होते हैं, सिर्फ क्या होते हैं? positive होते हैं या 0 होते हैं अब आगे बढ़ेंगे हम types of polynomial को पढ़ते हुए देखें, पहला जो types आता है, types of polynomial पहला type है based on term term के basis पे कैसे हम types of polynomial को define करते हैं? तो पहला देखिए, types of polynomial, number of terms अगर हम terms कहें, terms हमने पढ़ाता, क्या होता है, terms में क्या होता है? एक term हो गया ऐसे, ऐसे ले लिए 2x plus 2, यह 2 term हो गए 3x square plus 2x plus 1, यह हो गया 3 terms यह terms होते हैं, एक जो यह number इधर दिख जाए हैं यह क्या होते हैं? यह एक terms हैं, यह क्या है? तो terms किन-किन से मिलके बने रहते हैं? variable or coefficient, या only constant, या only variable हो सकते हैं तो आईए हम ऐसे ही, तो ऐसे ही देखते हैं, तो terms का अगर हम कहीं देखें कि one term किसी भी expression में one term आया हो, तो उन्हें हम कौन से नाम, क्या नाम देते हैं? कौन से? कौन सा polynomial कहते हैं? देखते हैं, तो one term अगर कह दें, तो 5x ले लिया जाए, और 22y ले लिया जाए, 2z ले लिया जाए, 3a ले लिया जाए, तो ऐसे जो terms आएंगे, इन्हें हम क्या कहते हैं? तो ऐसे जो terms आएंगे, इन्हें हम कहते हैं, monomial, monomial यानि one term expression जो होते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? monomial कहते हैं, monomial, यह कहते हैं? monomial, ठीक है? अब ऐसे ही आगया, second, मतलब second क्या हो गया? binomial, binomial यानि, by मतलब 2, आप पढ़े होंगे, तो by क्या होता है? दो term, यानि क्या हो जाएंगे? दो term के जो kolonial हो जाएंगे, ऐसे 5x प्लस 2 हो गया, ऐसे terms, x square प्लस 3x ले लिया गया, तो यह ऐसे terms क्या कहलाते हैं? क्या कहलाते हैं? binomial, क्या कहलाएंगे? binomial, अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं, हमने पढ़ा one, one terms को monomial, कहते हैं, और two terms के expression को binomial कहते हैं, अगर हम कहें कि three terms के expression को हम क्या कहते हैं, तो हम कहेंगे क्या? क्या क्या कहते हैं? ट्राइ, यानि तीन, ट्राइ मतलब तीन, और normial मतलब क्या हो गया? terms, नॉमियल मतलब क्या हो गया? terms, तो तीन terms के जो expression होते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? Triniomial कहते हैं, इन्हें क्या कहेंगे? Triniomial. Triniomial हो गया. अगर हम इसके बाद बढ़ें, अगर इसके बात कहें कि, अगर इसके बाद कौन से, अभी कौन से polynomials आते हैं, तो हम क्या कहेंगे? फोर्थ तर्म हो जाएंगे, अगर यहीं कहते हैं, फोर्ट तर्म अगर आ गये, तो इन्हें हम क्या कहेंगे, इन्हें हम देखेंगे, यहाँ पर क्या होगा, फोर्ट तर्म आ गया, और इन्हें हम क्या कहेंगे, many terms वाले term आ जाएंगे तो क्या हो जाएगा polynomial हम जानते हैं हमने पिछली class में देखा था अगर one terms के normials जो होते हैं terms वाले expression होते हैं उन्हें monomials कहते हैं two term वाले expression को हम क्या कहते हैं binomial कहते हैं three terms के expression वाले terms को क्या कहते हैं three terms के expression वाले जो होते हैं, equations, उन्हें हम क्या कहते हैं, trinomial, और more than 3 जब होते हैं, more than 3 मतलब 3 से ज़्यादा कितने भी, 4, 5, 6, 7, infinite, तो उन टर्म्स को हम क्या कहेंगे, polynomial कहेंगे, क्या कहेंगे, polynomial, polynomial कहेंगे, polynomial कहेंगे, ठीक है, समझ में आ रहा है, अब देखें, polynomial को अगर हम generally represent करें, तो कैसे लिखेंगे, तो हमारा हमें पढ़ाता standard form of polynomial, तो first हम कह सकते हैं, या polynomial को ascending order में लिख दिया जाए, या फिर descending order में लिख दिया जाए, तो ऐसे polynomial क्या होते हैं, standard form में हो जाते हैं, अगर हम कहेंगे, कि a1, क्या, a1 x to the power 1, प्लस a2 x to the power 2, प्लस a3 x to the power 3, ऐसे हम ले जाएं, n term, अगर ले जाएं, a n-1 x to the power n-1, और प्लस a n x to the power n, तो यह क्या हो गया, general representation of, general representation, representation of polynomial, तो general representation कैसे करेंगे, हम लिख देंगे, a1, a1 x power 1, a2 x to the power 2, a3 x to the power 3, ऐसे ही ले जाएंगे, a n x to the power n, n की value क्या है, n की value हम लिख सकते हैं, 1, 2, 3, ऐसे ही करके, infinite तक होगी, और यह क्या है, यहाँ पर, a coefficient है, a क्या है, कुछ भी हो सकता है, coefficient या नहीं क्या होते है, नमबर हो गए, and it 1, 2, 3, 4, 5 में से कुछ भी हो सकता है, और यहाँ क्या हो गया, x क्या है, x एक variable है, x क्या है, variable है, और यह किस order में लिखा गया है, देखिए, 1, 2, 3, 4, ऐसे करके, ascending order में लिखा गया, तो यह क्या हो गया, general representation of polynomial, standard form में भी हो गया, generally हम polynomial को कैसे represent करते हैं, this form में, ठीक है, समझ में आ गया, अब आते हैं हम second form, या फिर देखते हैं कि degree of polynomial क्या होता है, degree of polynomial, अगर हम कहें कि हम किसी expression को लिख दिये, अगर हम लिख दे 2x square plus 3x plus 2, अगर हम यह लिख दे रहे हैं, तो degree क्या होती है, degree देखें क्या होती है, अगर हम कहें degree क्या होती है, जिस expression में, जो highest power of x होता है, मतलब x का जो x सबसे बड़ा, यानि greatest exponent होता है, उनीक हम क्या क्यते है इस expression की या polynomial की क्या क्यते है degree क्यते है तो यहाँ हम देख रहे हैं कि यहाँ पे दिख रहा है कि क्या है 2 है तो इस degree of polynomial क्या हो जाएगा degree क्या हो जाएगी इस polynomial की degree क्या हो जाएगी 2 हो जाएगी मतलब expression के न variable का highest power क्या होता है degree of polynomial होता है आगे हम बढ़ेंगे ऐसे ही कुछ और क्यों कहेंगे तो लिखेंगे 3x3 plus 5x plus 2 अगर हम इसमें कहें तो बताइए degree of polynomial क्या है तो हम देख पा रहे हैं x का power कितना है greater 3 है तो degree क्या हो जाएगी डिगरी क्या हो जाएगी बढ़ेंगे 3 हो जाएगी सब्सक्राइब आगे बढ़ते हैं और भी एक expression लेने अगर लेने ऐसे xy plus 5x square y plus 6 xy cube कर दे तो इस case में क्या हो जाता है डिगरी अगर हम कहें तो यहाँ पे दोनों की degree काउट होती है यहाँ पे 1 यहाँ पे 1 इसकी degree क्या है 2 है अगर इसकी degree count करें तो यहाँ पे 3 degree है total और इसकी degree count करें तो यहाँ पे 4 degree है तो कौन सा expression इसकी degree क्या हो जाएगे highest degree कौन सी है इन तीनों में से यह है 4 degree तो क्या हो जाएगे इसका degree degree क्या हो जाएगा degree of polynomial क्या हो जाएगा 4 हो जाएगा समझ में आ गया आगे बढ़ते हैं अगर हम degree के basis पे polynomial को अगर part by part बताएं तो पहले अगर one degree के polynomial को क्या कहेंगे हम देखते हैं आगे तो आगे one degree यानि अगर किसी polynomial का one degree हो तो वो कैसा दिखेगा कैसा दिखेगा यक्स 5x 6x 8x माइनस 2x तो यह क्या है degree कितनी है one है अगर किसी भी polynomial की degree क्या होगी हम कह सकते हैं ऐसे क्या कह सकते हैं 5x प्लस 1 भी कह सकते हैं तब भी क्या है degree one है जब भी किसी polynomial की degree one होगी तो उसे हम क्या कहेंगे पताएं क्या कहेंगे linear polynomial कहेंगे क्या कहेंगे linear polynomial है ना linear equation हमने पढ़ा था linear equation क्या होता है जब भी हम किसी एक variable को लेते हैं या फिर कह दे, क्या 5x ऐसे equation जब आते हैं, तो उन्हें हम क्या कहते हैं, linear polynomial, हमने पढ़ा है classic में, तो क्या हो गया, linear polynomial हो गया, अगर हम यहीं पर कह दे, कि अगर यहां पर क्या आ जाए, कि 2, 2 degree of polynomial आ जाए, तो उसे हम क्या करेंगे, अगर 2 degree of polynomial उन्हें कैसे लिखते हैं, x square हो जाएगा, डिगरी क्या हो गई, जिसका power, highest, highest power of expression, यानि कोई वेरियर, highest power of degree होता है, तो यहां पर degree कितनी है, degree यहां में कितन है, 2 है, अगर ऐसा expression दिया हो, तो इस expression को कौन सा polynomial कहेंगे हैं, तो अगर 2 degree polynomial होती है, तो उसे हम क्या कहते हैं, quadratic polynomial, क्या कहते हैं, quadratic polynomial, quadratic polynomial कहते हैं, अब अगर हम कहते हैं, कि 3 degree polynomial को क्या कहेंगे, 3 x cube plus 4 x plus 3 अगर कहते हैं, तो यहां पर देखिए, यहां पर highest degree कितनी है, highest degree 3 है, तो अगर ऐसे polynomial आ गए है, तो उन्हें हम क्या कहेंगे, बताइए, बताइए, तो हम पढ़े हैं, अगर 1 power होता है, तो उसको हम linear पढ़ लिए, 2 power होता है, तो square पढ़ते हैं, 3 power होता है, क्या पढ़ते हैं, cube पढ़ते हैं, तो square वाल आ मको क्या कहेंगे, cube degree, अगर मन्दब किसी के power, highest degree कितनी हो, 3 हो, तोसे हम क्या कहेंगे, cubic polynomial कहेंगे, cubic polynomial, cubic polynomial, cubic polynomial कहेंगे, अगर कितने degree हो, 3 degree हो अगर हम कहते हैं, कि 4 degree बताइए 4 degree अगर किसी polynomial की 4 degree है तो उसे हम क्या कहेंगे 4 degree अगर आ रहे हैं किसी polynomial की तो उसको हम क्या कहेंगे तो 4 degree वाले expression लिखने पहले प्लस 3x cube प्लस 2x square प्लस 5 लिख दिया जा तो यहाँ पर degree देखे क्या है? degree क्या है? 4 है. degree कितनी है? degree कितनी है? बताइए, 4 है ना? 4 है. तो ऐसे degree अगर किसी की, क्या 4 degree हो तो उसको हम क्या कहते हैं? तो इसे हम कहते हैं bicar homosexual क्या कहेंगे? bicar Lulu polynomial polynomial और और क्या कह सकते हैं क्या कह सकते हैं क्या कह सकते हैं कि 4 degree polynomial को क्या कहते हैं क्या कहते हैं अगर 4 degree polynomial को 4 degree polynomial को क्या कहते हैं तो कह सकते हैं bicodratic और क्या कह सकते हैं और क्या कह सकते हैं quartic polynomial कह सकते हैं समझना रहा है अब आगे बढ़ते हैं अगर इससे ज़्यादा आ गया तो तो उसको भी क्या देंगे नाम polynomial या फिर हमने pent hex ऐसे नाम सुना है तो उस नाम से भी define कर सकते हैं अब आगे बढ़ेंगे कि अगर एक एक term चूट रहा है कि constant polynomial अगर आ रहा है constant polynomial तो constant को हमने पढ़ा था constant क्या होता है constant वर चीज होती है जिसकी कभी value change नहीं होती तो constant polynomial यानि उसकी degree क्या रहने वाली है अगर उस expression की degree कहें तो expression की degree क्या रहने वाली है 0 रहने वाली है तो यहाँ पे देखिए 3 x to the power अगर 0 लिखते हैं तो इसका मतलब क्या होता है अगर हम पढ़े थे किसी भी यह की power 0 होता है तो उसकी value में सा कितनी होती है 1 होती है तो यह क्या हो गया constant polynomial इसे क्या कहेंगे constant constant polynomial कह देंगे क्या कह देंगे constant polynomial simple है आगे बढ़ते हैं अब आता है value of polynomial है ना अगर कोई expression ले दिया गया और हमें बताना है कि बताईए इस polynomial की इस algebraic expression की value क्या होगी है ना अगर हम ले ले क्या ले ले कि 4x square plus 2x plus 3 ले लिया गया और हमें x की value क्या दे दी 2 दे दी है ना तो हम जेनरली अगर polynomial को represent करना होता है तो हम इसको ऐसे लिख सकते है function के form में px लिख सकते है यह लिख सकते है px is equal to यह expression हो गया तिक आपर हमें पता करनी है इस polynomial यानि इस algebraic expression की value क्या होगी अगर हमें x की value कितनी दी हो 2 d हो तो आईए solve करते हैं तो हमें px की जगा क्या लिख लेना है px की value कितनी दी है 2 d है तो यहां पर 4 2 का square फिर plus 2 into 2 plus 3 is equal to 4 into 4 plus 4 plus 3 4 फोर जा कितना होता है 16 plus 4 और plus 3 यहां पर हो जाएगा 20 plus 3 और answer हमारा क्या जाएगा 23 23 समझ दीजे आ रहा है समझ में अगर हम एक और question ले लिजे एक और question ले लिजे उससे ज़्यादा समझ में आएगा यहां तक समझ में आपको देख लिजे ठीक क्या हो गया px की value जो polynomial दी हुई थी x की value 2 रखने पे इसकी value कितनी आई इसकी value आ गई 23 अगर हम एक और example ले ले value of polynomial समझ मा रहा है value of polynomial क्या होगा कि हमें x की value या फिर जो भी variables हैं किसी terms में उसकी value अगर दी है तो उसको हम कैसे find करेंगे जैसे qy qy is equal to qy is equal to 3y की power 4 ठीक आगे बढ़िए minus 5y cube plus y square plus 8 और y की value हमारी दी है कितनी y की value minus 1 दी है क्या दी है minus 1 तो यहाँ पे हम qy की जगे का कर लेंगे qy की value क्या है minus 1 है तो हम यहाँ पे multiply कर देंगे 3 into minus 1 to the power 4 minus 5 into minus 1 to the power cube plus minus 1 का whole square plus 8 और यहाँ पे क्या आ जाएगा अगर हम कह देंगे कि minus 1 into minus 1 क्या होता है हमने ये पढ़ा है पढ़ा है की नहीं अग minus into minus का value कितना आता है प्लस आता है minus into plus की value कितनी आती है minus आती है minus अगर plus में multiply किया जा है माइनस का तो कितना आता है माइनस आता है और प्लस में प्लस की मेंटिप्लाई किया जाए तो भी यह आंसर कितना आता है प्लस आता है तो यहां क्या है माइनस इंटू माइनस इंटू माइनस वन इंटू माइनस वन तो माइनस इंटू माइनस value क्या हो जाएगी, plus 1 हो जाएगी तो यहां पर क्या लिख देंगे, 3 हो जाएगा into 1 हो गया, minus अब देखें, cube हो गी, minus into minus, फिर minus plus हो गया, plus into minus minus आ जाएगी, 5 into minus 1 हो जाएगा, फिर आगे बढ़ी हैं, फिर minus minus, plus हो गया, इसकी value उबर और यहां पर 8 हो गया, यहां देखें, 3 minus minus plus 5 plus 1, plus 8 is equal to 3, 5, 8, 8, 16 16, 1, 17 तो value of polynomial क्या आ गई? 17 आ गई आगे बढ़िये आगे बढ़िये दिया zeros of polynomial, तो zeros of polynomial क्या होता है? मतलब ऐसा, ऐसी value अगर हम उस variable जिसे क्या हो गया? PX कोई value दी है, PX मतलब equation 0 गब होगा? मतलब X जो variable ली है, या फिर कोई variable ली है, उसकी value क्या रख दिया जाए? कि उस पूरे expression की क्या value 0 हो जाए? तो उसी को हम क्या कहते हैं? zeros of polynomial. अगर हम इसको define करें, क्या होता है? Let PX be the polynomial. If PX is equal to 0, PX या नि क्या? जो हम एक्सप्रेशन लिख रहे हैं, जो पॉलिनॉमियल की value क्या हो? 0 हो जाए then we say that X, जो X वाला term है, जो आएगा, X क्या है? is a 0 of a polynomial PX, या न? वह value जो रखी जाएगी, यानि PX यानि यह यह value एक्स की जो रखी जाएगी, वह उस polynomial, उस algebraic expression के क्या होगी? 0s अब polynomial करताएगी. अगर हम इसके question solve करें, तो हमारा एक question आता है PX is equal to X minus 5 ठीक है? तो इसको हम solve करेंगे तो बताएगे, X की value क्या रख दिया जाए? कि यह क्या हो जाए? 0 हो जाए. तो हम simply क्या सकते हैं, X minus 5 is equal to, अगर हम यह 0 रख दे तो हमें X की value कितनी मिलने वाली है? 5 बिल जाएगी? बिल जाएगी कि नहीं? तो हमारी X PX की value क्या हो जाएगी? PX is equal to क्या? 0 तब होगी, जह हम PX की value क्या रख रहे है? 5 रख रहे हैं तो हमें क्या हो गया? 5 is a 0s of X minus 5. 5 क्या है? 0s of polynomial है, किसका? X minus 5 polynomial का. अगर हम और एक example ले लें, एक और example solve करते हैं. अगर हम कह रहे हैं कि PX is equal to A X plus B दिया हुआ है. तो हमें find करना है क्या? 0s of polynomial क्या find करना है? 0s of polynomial करना है. अब देखें, अगर हम यही value क्या? AX plus B. इसकी value क्या आनी है? 0 आनी है. क्योंकि हम क्या निकाल रहे है? 0s of polynomial. इसकी value क्या है? 0, यहाँ 0 रख करके इसको solve करेंगे. AX is equal to minus B हो जाएगा. यह वाला time उदर गया तो minus हो गया. और P minus B by A, इसकी value क्या हो जाएगी? 0 हो जाएगी. अगर हम यहाँ पे धरके verify कर लें, तो A into minus B by A plus B, तो A A से cancel, minus B plus B, minus B और plus B क्या हो जाएगा? 0 हो जाएगा. देखिए, 0s of polynomial आ गया. अब आगे इस पे कुछ question solve करते हैं और देखते हैं कौन के हैं उसके question हमारे exam में आने वाले हैं? ठीक है? और देखेंगे कुछ question जो competitive exam में भी आते हैं. देखिए, find the value of polynomial 5x minus 5x minus 4x square plus 3, अगर x की value कितनी दी है? 2d है, end, end क्या? x की value minus 1 दी है. हमें find the value of polynomial value. हमें पड़ा था? value of polynomial क्या? x की value रखो और उस polynomial की value निकाल दो. यानि px दिया गया है और px का value हमें पहले क्या लेना है? 2 लेना है. x की value 2 रखनी है, तो 5 into 2 हो जाएगा, minus 4, 2 का square हो गया, plus 3 हो गया, और 5 to the 10 minus 2 to the 4, यहां पे क्या हो गया? 4 plus 3, और यहां हो जाएगा, 10, 10 plus 3 कह सकते हैं, 13 हो गया, 13 minus 16, और answer हमारा कितना आ गया? minus 3, तो value of polynomial क्या हो गया? minus 3, अगर ऐसे ही हम px की value, px की value minus 1 रख देते हैं, तो क्या हो जाएगा? 5 into minus 1 हो जाएगा, और minus 4 into minus 1 का whole square हो जाएगा, और plus 3 हो जाएगा, यहां पे आ जाएगा minus 5, और यहां हो जाएगा, minus 4 plus 3, minus 9, और minus 9 plus 3 is equal to हो जाएगा, minus 6, तो हम देख रहे हैं, अगर हम p की value, यहां हमारा value आ रहा है, minus 3, और अगर हम p की value, यहां हमारी value क्या रख रहे है, minus 1 रख रहे हैं, तो हमारी value क्या आ रही है, minus 6 आ रही है, next question पर चलते हैं, verify 4 is 0 of the polynomial, pxx-1, pxx-4 जो दिया हुआ है, verify करना है कि 4 जो है, 4 जो value है, वो क्या है, 0s of polynomial है, ठीक है, हम 4, 0s of polynomial है, यहां x की value क्या रखेंगे, px की value क्या रखेंगे, 4 रखेंगे, और 4 minus 4 अगर कर रहे हैं, इसकी value 0 आ गई, तो क्या हो गया, verify हो गया, कि हाँ, 4 रखने पे, x की value 4 रखने पे, इस polynomial की value क्या हो जा रही है, 0 हो गई, इसलिए हम कहा रखते हैं, इसको क्या है, 0s of polynomial है, 0s of polynomial, x minus 4, next question पर आते हैं, लेकिए, verify minus, minus 1 by 2, minus 1 by 2, is a 0s of polynomial, किसके p y is equal to, 2y plus 1, ठीक है, minus 1 by 2 क्या है, p y is equal to, 2y plus 1 में, अगर हम इसको रख रहे हैं, तो इसकी value 0 आती है या नहीं, क्या ये 0s of polynomial है या नहीं, हम इसको कर लेते हैं, देखे, क्या है, p minus 1 by 2, तो यहाँ पर हम रखेंगे y की value क्या, minus 1 by 2, और plus कर देंगे 1, 2, 2 से cancel हो जाएगा, हमारे पास बच रहा है, minus 1 plus 1, minus 1 plus 1 क्या हो जाएगा, 0 आ गया, तो 0 आ गया, मतलब क्या हो गया, ये value जो है, इस expression या इस polynomial के लिए 0s of polynomial हो सकते, 0 value, अगर इसकी value हम put कर दें यहाँ पर, तो इस polynomial की value क्या हो जाएगी, 0 हो जाएगी, तो इस value कौन कहेंगे, 0 of polynomial कहेंगे, आगे बढ़िये, देखे, दिया गया है, कि verify, same वही चीज है, हम क्या कर लेंगे, एक बार q की value क्या x-6, हमें रखना है, एक बार 2, अगर 2 रखने पर, न, 2 रखने पर देखे, 0 आ रहा है, यह नहीं आ रहा है, तो 2 का square, plus 2 minus 6, 4 plus 2 minus 6, 6 minus 6 is equal to 0, verify हो गया, ऐसे aim कर लेंगे, minus 3 रखकर, minus 3 रखते हैं, तो minus 3 का square, minus 3, sorry, minus 3 का square, minus 3 और, minus 6, अगर minus 3 का square करते हैं, तो 9 आगता है, minus 3 minus 6, और यहां पर 6 minus 6 फिर से आगया, 0, तो दोनों value क्या है, 0s of polynomial है, for, for x square plus x minus 6 के लिए, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आगे देखे, एक SSC CZL में कुछा, देखे, बढ़ यहां कुछन है, SSC CZL में कुछन आते हैं, हम यहां से पढ़ सकते हैं, इसको, क्या है, y minus a, क्या है, y minus a, if y minus a is a factor of f y, then, then dash is the zeros of f y, अगर यह क्या दिया है, f y दिया हुआ है, y minus a दिया हुआ है, तो हमें बताना है कि f y का, जो zeros of polynomial होगा, वो क्या होगा, मतलब y की value क्या रख दे, कि इस expression की value क्या हो जाए, 0 हो जाए, हम क्या कह सकते हैं, y minus a is equal to 0, और y is equal to a, मतलब y की value a रखने पे, इस polynomial की value 0 हो जाएगी, तो a को हम क्या कहेंगे, zeros of polynomial कहेंगे, तो यहां पर देखिए, second option क्या है, यह है, तो क्या हो गया, zeros of polynomial y minus a, क्या है, आग x plus y, x plus 4, x plus 4, x plus 4, x plus 4 is a factor of polynomial, then it's 0, अब हम यह zeros all find करना है, फिर से हम ले ले लेंगे, x plus 4 is equal to 0, x is equal to minus 4, मतलब minus 4, जब value इस पे input की जाएगी, तो इस expression, इस polynomial की value क्या हो जाएगी, 0 हो जाएगी, तो यहां पर minus 4, second option पर हम लोग देख लेंगे, एक लगा देंगे, तुरन, आगे, आगे, अब next day हम पढ़ेंगे, कि क्या होता है, remainder theorem के बारे हम पढ़ेंगे, remainder theorem और, और क्या पढ़ेंगे, question theorem पढ़ेंगे, यह दो चीज़ हैं, जो polynomial बहुत important है, इससे हम factorization solve करते हैं, आगे हमारे आने वाले chapter में, factorization ने third chapter, तो उसको भी solve करेंगे, और देखेंगे कि polynomial के जो types हैं, वो कहां कहां use हो रहे हैं, कि अगर इस type को मदद ले करके, हम क्या कर रहे हैं, polynomial को कैसे express कर पा रहे हैं, देखेंगे, हम कैसे बता पा रहे हैं, कि यह कौन सो polynomial है, तो यह हो गया linear polynomial, ऐसे ही variable, अगर one variable किता हम होते हैं, देख लीज़े एक बार और, कि हम variable terms अगर देखें, तो जब भी किसी expression में एक variable का use किया जाता है, तो हमने पढ़ा है, इसको क्या कहते हैं, linear equation, linear polynomial, polynomial in one variable, one variable equation solve करेंगे, इसके बाद हम देखेंगे, अगर हम यहां पे दो variable का use कर लिए, x plus y is equal to two ले रहे हैं, तो यहां पे दो variable आगे है, x और y, तो यह क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, linear polynomial in two variable हो जाएगा, ठीक है, ऐसे ही आजाएगा, three variable, linear polynomial in three variable या linear equation in three variable होगा, ठीक है, अब इसे के लिए हम कहते हैं, अपनी class factors के लिए समाब, और धन्यवाद, आगे हम देखेंगे, next question, next chapter में,